In the name of Allah who is the most beneficent and the most merciful, I hope that you are in a good best health and spirit. This is me AbdulRehman Yaseen. बात करेंगे law admission test के एसे के बारे में। आपको मालूम है कि एसे के ऊपर मेरी बहुत सारी वीडियोस अपलोडेड हो चुकी हैं। लेक्चर सीरीज़ के अंदर जो वन से लेकर जो ट्वेंटी तक सीरीज़ है उसमें भी वीडियोस हैं, और ये मैं एक्स्ट्रा से फिर एक वीडियो बना रहा हूँ एसे के बारे में कि आपने एसे को किस तरह लिखना है। मैं ये कहूँगा कि लेक्चर जो है ना वो आप जो मेरी सीरीज़ चल रही है वो लाजमी सुने, उसमें सारा चीज़ें जो है ना कवर है। मैं फिर भी बता रहा हूँ। देखिए पहला सवाल, सर ऐसे को इंग्लिश में लिखें या उर्दू में लिखें? देखिए मैं ये रिकमेंड करूँगा कि अगर आपकी ग्रामर ठीक नहीं है, अगर आपकी इंग्लिश इस जिस तरह की आपकी नेटिव लैंग्वेज, अगर आपकी इंग्लिश पे ग्रिप नहीं है तो फिर आप इंग्लिश के पंगों में ना पड़ें, फिर आप इंग्लिश के पंगे में मत पड़ें, फिर आप उर्दू में ही लिखते लिख देंगे ना तो ये भी मैं समझता हूँ बेहतर होगा। क्योंकि मेन चीज़ जो मार्क्स है ना वो आपके मार्क्स जो वो आपके आपको मिले कंटेंट के। मैंने आपको बताया मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मार्क्स गेन किए, कितने 25 में से 24, 25 आफ्टर 25 मार्क्स गेन किए, उर्दू में लिख के आए थे। लैंग्वेज तो मैटर करती नहीं है, आपकी इंग्लिश स्ट्रॉन्ग है आप इंग्लिश में लिखाएँ, आपकी इंग्लिश ठीक नहीं है आप इंग्लिश में ना लिख के आएँ उर्दू में लिखाएँ, राइट हो गया। लेकिन मार्क्स मिलने हैं आपको कंटेंट के। पहला सवाल क्लियर हो गया, सर इंग्लिश में लिखें उर्दू में लिखें, आपकी मर्जी है। आपकी अगर इंग्लिश क्लियर है तो इंग्लिश में लिखें, तो आप उर्दू में लिखें। दूसरा सवाल ये है कि सर ऐसे को लिखना किस तरह है, ऐसे को लिखना किस तरह है। दोस्तों याद रखिएगा आपने एक पैराग्राफ जो होगा ना वो पाँच से सात, पाँच से आठ लाइनों के दरमियान रखना है। ऐसा नहीं करना कि चार लाइनें एक लिखी, चार, यानी कि आपने सोलह लाइनें लिखी, आपने उनके मत्थे मारी, लो जी हमने ऐसे लिख दिया, आप जाओ चेक करते रहो, वो आपको यूँ ठका के मारेंगे, पंद्रह में से छः नंबर आ रहे होंगे। मैं ये बता रहा हूँ आपको पंद्रह में से छः छः नंबर सात सात नंबर आएंगे अगर आपने छोटा सा ऐसे उनके मुँह पे मारा। ऐसे लिखने का एक प्रॉपर क्राइटेरिया है, मैं जो बता रहा हूँ इसको नहीं फॉलो करोगे नंबर नहीं आएंगे। अपनी मर्जी करके आओगे कहेंगे सर वो हमने आपके लेक्चर सुने थे, तैयारी भी की थी, नंबर नहीं आए, तो नंबर नहीं आएंगे भाई, क्योंकि आप आधी पचीदी बात को फॉलो कर रहे हैं। मैं कह रहा हूँ आपने जो एक पैराग्राफ होगा वो पाँच से आठ, और मैं ये कहूँगा कि आठ लाइनों से कम ना लिखें। कम अज़ कम मैं समझता हूँ कि अगर आप आठ लाइनों का लिख रहे हैं तो ये सफिशेंट होगा। नौ लाइनें ले जाएँ लेकिन आठ सफिशेंट। आप आठ लाइनों का ना एक पैराग्राफ लिखेंगे। आपने आठ लाइनों से भरे हुए आपने कम अज़ कम पाँच पैराग्राफ्स लिखने हैं। समझ लग रही है आपको? पाँच, अगर लगे ना यार जगह नहीं बची तो फिर आप चार पैराग्राफ लिख दें, लेकिन अगर जगह है तो फिर मैं ये कहूँगा कि पाँच पैराग्राफ से कम नहीं लिखना, और एक पैराग्राफ आठ लाइनों का होगा, इससे कम आपने नहीं करना। नलायकों के लिए कह रहा हूँ, नलायक बंदे छः लाइनें लिख लें, पाँच लाइनें लिख लें, उनको नंबर उतने ही मिलेंगे, ठीक है, यानी कि हर बंदे को उसकी औकात के मुताबिक नंबर भी दे देंगे वो। मैं ये कहूँगा कि आठ लाइनों में लिख के आओ, मुसलमानों आठ लाइनों में लिख के आओ अगर आप पास होना चाहते हो, अगर आप पीयू में या पीयू से एफिलिएटेड कॉलेज में या किसी अच्छे इदारे में जाना चाहते हो, कम अज़ कम लैट आपने वो मर के ना लैट पास हो जी, मर के पचास नंबर आए हैं, पास पचास पास तो है, नंबर थोड़े आपके अच्छे हों। एक पैराग्राफ आठ लाइनों का होगा, आपने पांच पैराग्राफ लिखने हैं, ये चीज़ क्लियर होगी। अब सर लिखना क्या है, याद रखने दोस्तों आपने कितनी चीज़ें होंगी, तीन चीज़ें होंगी। पहली चीज़ क्या है, इंट्रोडक्शन है। दूसरी चीज़ क्या है, मेन बॉडी है। तीसरी चीज़ क्या है, कॉन्क्लूजन है। मेन बॉडी में क्या लिखना है, इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है, कॉन्क्लूजन में क्या लिखना है, ये चीज़ मैटर करती है। किसी भी चीज़ का जो तारुफ होता है ना, हु इज़ AbdulRehman Yaseen, आप AbdulRehman Yaseen का लिखें, AbdulRehman Yaseen फलां जगह पैदा हुआ, ये यूट्यूबर भी है, ये एक डॉक्टर भी है, ये यू, ये, ये जो जो चीज़ें आप लिख सकते हैं आप उन चीज़ों को लिखें, ठीक है। आपने इंट्रोडक्शन लिख दिया, यानी कि कायद आज़म कौन है, हु इज़ कायद आज़म। आपको ऐसे मिला कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, आपने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के ऊपर आपने ऐसा लिखना शुरू कर दिया। आपने लिखा जिन्ना इधर पैदा हुए, जिन्ना ने इब्तदाई तलीम अपने इलाके से हासिल की, आला तलीम के लिए आप यूरोप चले गए, आप एक बैरिस्टर थे, आपने एक सियासतदान भी थे, आप एक अजीम लीडर भी थे, आपके वालिद पूंजा जिन्ना थे, आपके वालिद ताजिर थे। जो जो आपके माइंड में आ रहा है किससे रेलिवेंट, जिन्ना से रेलिवेंट, लिख दो। अगर ऐसे आ गया अल्लामा इकबाल, मैं मिसाल दे रहा हूँ इस तरह, ऐसे इस तरह की इतनी इतनी नहीं आएंगे, थोड़ा मुश्किल आएंगे, थोड़ी सी वो टिपिकल होगी, वो लाइन लंबी लिखी होगी। मैं, मैं इसे कह रहा हूँ ऐसे आ गया मोहम्मद अली जिन्ना, ऐसे इस तरह नहीं, ऐसे आएगा मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी पर एक तफसील ऐसे लिखें। उसने लाइन लंबी की कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन है तो वही। सोशल मीडिया के क्या क्या मनफी असरात हैं, टॉपिक सोशल मीडिया उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं। आपको जो, जो भी टॉपिक आ रहा है ना, सोशल मीडिया आ रहा है, सोशल मीडिया की जो, जो थोड़ी बहुत अपडेट है ना, जो आउटलाइन हो सकती हैं, आप इंट्रोडक्शन में लिखते हैं। सोशल मीडिया एक ऐसा आला है जो वीडियो शेयरिंग की इजाज़त देता है, जिसमें लोग जो है ना वो एक दूसरे से राब्ते में रहते हैं। सोशल मीडिया से बहुत सारी खबरें फैलती हैं। सोशल मीडिया एक, एक पॉजिटिव रोल प्ले कर रहा है। सोशल मीडिया से जो है ना ये खबर जल्दी से जो है ना फैल जाती है। जो जो आपको पता लिखें। मेन बोर्ड अपना जो इंट्रोडक्शन है ना, पहली आठ लाइनें इंट्रोडक्शन की, पहला पैराग्राफ इंट्रोडक्शन का होगा, उसमें आप जो मर्जी लिखें, लेकिन ये नहीं करना कि आप पूछा क्या लाहौर, आप कराची लिख रहे हैं। टॉपिक से रेलिवेंट हो, जो मर्जी लिखें। अगर टॉपिक अल्लामा इकबाल है तो अल्लामा इकबाल से रेलिवेंट, आप शायर भी थे, आप एक वकील, अल्लामा इकबाल वकील भी थे, आप फिलोसफी पे आपको ग्रिप थी, आपने दो कमेंट ज़रिए पेश किए, है तो टॉपिक है तो अब दो कमेंट ज़रिए एक अलग चीज़ है, वकील होना एक अलग चीज़ है, शायर होना एक अलग चीज़ है, कलंदर लाहौरी होना एक अलग चीज़ है, लेकिन सारों को चीज़ें लिख दी हमने इंट्रोडक्शन में, क्योंकि इंट्रोडक्शन के अंदर चलता है, इंट्रोडक्शन के अंदर यही चलेगा। जो जो आपको पता है आप इंट्रोडक्शन में लिख दो, आठ लाइनें मुकम्मल की। असल चीज़ है मेन बॉडी। मैं एक ऐसे लेके चलता हूँ, मिसाल लेते हैं हम कि सोशल मीडिया, हमें सोशल मीडिया ऐसे आया, हमने सोशल मीडिया का इंट्रोडक्शन दिया, हमने, हमने सोशल मीडिया का इंट्रोडक्शन लिखा, मेन बॉडी, अब एक पैराग्राफ लिख दिया, इंट्रोडक्शन ख़त्म। अब स्टार्ट होती है मेन बॉडी। मेन बॉडी की आपने तीन पैराग्राफ लिखने हैं, टोटल लिखने हैं आपने पांच पैराग्राफ। पहला तो गया इंट्रोडक्शन में, अब तीन लिखेंगे आप मेन बॉडी की, और एक रह जाएगा, ये होगा कंक्लूजन, इसको छोड़ दो, तीन मेन बॉडी के। अभी जो तीन मेन बॉडी के पैराग्राफ्स हैं ना, हर पैराग्राफ का एक एजेंडा होगा, एजेंडा होगा एक पैराग्राफ का। ये नहीं करना कि वारी जाओ, जो जो दिल में आ रहा है वारी जाओ। ये अक्सरियत फेल होती है इस वजह से कि उनको पता नहीं है लिखना।
इल्म बहुत है, लिखने का तरीका नहीं पता। एक बात उधर की करें, एक बात उधर की करें, ऊपर की करें, नीचे की करें। और भाई एक टॉपिक भरो, उसको लेके चलो। मेन बॉडी में आपने सोचना है कि आप मुझे टॉपिक मिला था सोशल मीडिया, क्यों ना सोशल मीडिया के फ़ायदों की बात करूँ। फिर आपने सारे फ़ायदे लिखने हैं। जब फ़ायदे लिखने हैं मेन बॉडी में तो फिर नुकसान नहीं लिखना, क्योंकि आपका जो जो मेन बॉडी का एक टॉपिक है उसका एजेंडा क्या है, फ़ायदे किसके, इंटरनेट के। सर हेडिंग देनी है कि इंटरनेट के फ़ायदे, हेडिंग तो ऐसे में देनी ही नहीं है, ना लिखना इंट्रोडक्शन, ना लिखना है मेन बॉडी। जो ऐसे को पढ़ रहा है उसको पता है कि पैटर्न ये है, आपने कोई मार्कर का इस्तेमाल नहीं करना, कोई हेडिंग नहीं देनी। हमने एक पैराग्राफ लिखा है इंट्रोडक्शन का, दूसरा हम लिख रहे हैं किसका, हम इंटरनेट के सोशल मीडिया के फ़ायदों का या इंटरनेट के फ़ायदों का। हमने लिखा कि फ़ायदे ये है, इससे जो है ना वो एक ख़बर जल्दी से फैल जाती है। हमने कहा कि लोग इसे तालीम हासिल करते हैं, हमने कहा सोशल मीडिया से दीन फैलता है, हमने कहा कि इंटरनेट से जो है ना वो लोग घर बैठ के तालीम हासिल करते हैं। हमने फ़ायदे ही फ़ायदे कर दिए। पता लगा ये जो इंटरनेट के फ़ायदों की बात हो रही है, इसको पता लगेगा कि ये सारा पैराग्राफ है, ये फ़ायदों से रेलिवेंट है। एक पैराग्राफ मेन बॉडी का लिख लिया और एक इंट्रोडक्शन का लिख लिया, दो पैराग्राफ हो गए। तीसरा पैराग्राफ ऐसे का तीसरा पैराग्राफ, लेकिन मेन बॉडी का दूसरा पैराग्राफ। इस पर हम कहते हैं अब कौन सा एजेंडा लेके आऊँ। आपने माइंड घुमाया, आपने कहा कि क्यों ना सोशल मीडिया के फ़ायदों की बात करता हूँ, नुकसानात की बात करता हूँ। आपने कहा नुकसान सोशल मीडिया का ये है कि यहाँ पे गलीज़ और जो है ना लोगों की पर्सनल वीडियोस भी शेयर होती हैं, यहाँ पे जो है ना वो लोग अपना वक्त ज़ाया करते हैं, यहाँ पे लोग इतना अपना वक्त लगाते हैं कि अपने बहन भाइयों को टाइम नहीं दे पाते। आपने कहा कि जो नौजवान नस्ल है वो तबाह हो रही है। आपने कहा बच्चों जो हैं बच्चों की आंखें ख़राब हो रही हैं। आपने कहा बच्चे आप तालीम पर तवज्जो नहीं कर रहे, जितना नुकसान था आपने रल। अब जब नुकसानात की बात करनी है तो फ़ायदों की बात नहीं करनी, क्योंकि ये मिक्स अचार हो जाएगा और मिक्स अचार पसंद नहीं है। मिक्स अचार ऐसे की वॉयलेशन है, मिक्स अचार नहीं। इंट्रोडक्शन में मिक्स अचार बनाओ, मेन बॉडी में नहीं होगा भाई। हमने मेन बॉडी का पैराग्राफ लिख दिया, एक एक फ़ायदों में लिख दिया, एक नुकसान पे लिख दिया, एक पैराग्राफ और सोच लो। अब हम क्या कहते हैं, हमने कहा जी इंटरनेट को क्यों ना तालीम के साथ एफिलिएट करें। अब आपने सारा पैराग्राफ आठ लाइनें तालीम और इंटरनेट, तालीम और इंटरनेट। इंटरनेट के ज़रिए घर बैठ के तालीम हासिल की जा सकती है। इंटरनेट के ज़रिए घर बैठ कर बैरून मुल्क तालीमी इदारों में अपना दाखिला भेजा जा सकता है, दाखिला करवाया जा सकता है। सारी आपने तालीम जो है ना इंटरनेट के ज़रिए हम हासिल करते हैं। अब आप भी तालीम इंटरनेट के ज़रिए हासिल कर रहे हैं, आपने सारा पैराग्राफ लिख देना है। तीन पैराग्राफ मेन बॉडी के मुकम्मल। कंक्लूड, कंक्लूजन जिसे कहते हैं। आपके सामने फेसबुक की पोस्ट आई तो आपने कहा सुबहान अल्लाह माशाअल्लाह। फिर एक पोस्ट आई, वो पोस्ट आ गई किसी किसी भी ऐसी वैसी कोई ना गंदी पोस्ट आ गई, तो आपने कहा अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अब आप क्या अपनी एक राय दे रहे हैं ना, अस्तगफिरुल्लाह, आप राय दे रहे हैं अपनी। कोई इस्लामी पोस्ट आपने कहा माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह ये कितनी अच्छी, किसने कहा कि रफ़ा करना चाहिए, किसने कहा नहीं करना चाहिए। अब अब आप राय दे रहे हैं नहीं नहीं करना चाहिए, इमाम बुखारी कहते हैं करना चाहिए, किसने कहा नहीं नहीं इमाम तिरमिज़ी कह रहे हैं नहीं करना चाहिए। हर बंदे की अपनी राय होगी, आप मेरी अपनी राय, आपकी अपनी राय है, आपने अपनी राय देनी है।
इंटरनेट को अच्छे मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, वो चाहे वो करे या ना करे, हम राय तो दे रहे हैं ना, इंटरनेट को अच्छे मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। हुकूमत को भी चाहिए कि वो जो गलत अकाउंट बनाते हैं, लोगों को लोगों को ब्लैकमेल करते हैं और जो पोर्नोग्राफी के मामला के लिए <laughs> जो मामला होते हैं, उससे हुकूमत जल्द से जल्द एक्शन ले और जो फेक अकाउंट बनाकर दहशतगर्दी फैलाते हैं उनको पकड़े। हम राय दे रहे हैं, कंक्लूड कर रहे हैं, लोगों को ये चाहिए कि वो यूँ यूँ करें, जो चाहिए है ये राय है, राय जो कंक्लूजन आपने पांच लाइनों को देनी है बस, ऐसे मुकम्मल। ये ऐसे है, इसके अलावा कोई फिलोसफी नहीं है। लोग क्या करते हैं, मेन बॉडी का कोई नहीं पता, मेन बॉडी है विच ही वो फ़ायदे नुकसान, विच ही नुकसान, विच ही फ़ायदा, विच ही नुकसान। वो कहता है इसको पता नहीं है, वो फिर कहता है जा यार तुमने लिख दिए ना, पाँच नंबर ले लो जाओ, पंद्रह नंबर का ऐसे पाँच नंबर लेके आ रहे हो आप। तो ऐसा नहीं करना आपने मेरे दोस्तों। अब मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूँ। ऐसे आ गया पाकिस्तान। अब पाकिस्तान के ऊपर हम हमें तो सर इंटरनेट करवाया था, तो इसके ऊपर क्या करें, जो पैटर्न मैंने बता दिया ना, पैटर्न वही फॉलो करना है, टॉपिक जो सा मर्जी आ जाए। टॉपिक आ गया पाकिस्तान, आप देखेंगे पाकिस्तान का महल वकू, पाकिस्तान वसी एशिया में उसके औसत जो है ना वो इतने किलोमीटर हैं, वो इतना, आपने जिसको महल वकू लिख दिया, आपने कहा कि पाकिस्तान के चार सूबे हैं, आपने कहा पाकिस्तान का एक कैपिटल है, आपने कहा पाकिस्तान की जो करेंसी है वो रुपया है, आपने कहा पाकिस्तान का जो कैपिटल है वो इस्लामाबाद है, आपने कहा पाकिस्तान एक ज़रूई मुल्क है। इंट्रोडक्शन में जो जो मर्जी लिखते जाओ काबिल कबूल है। जब मेन बॉडी आएगी ना, मसला तो तब बनेगा। मेन बॉडी ही असल ऐसे है। मेन बॉडी का आपने एक पैराग्राफ उठाया, क्या लिखूँ, पाकिस्तान के अंदर जो ज़राअत है ना वो बड़ी बिकती है, पाकिस्तान एक ज़रूई मुल्क है, कोई शक नहीं कि पाकिस्तान का किन्नू और पाकिस्तान का आम और माल्टा दूसरी दुनिया के जो ममालिक हैं वहाँ पर भी पहुँचाया जाता है। और ये बात सच है, पाकिस्तान का किन्नू और पाकिस्तान का आम ये बड़ा जो है ना वो, चूँकि हमारी ज़मीन कुछ इस तरह की, हमने हमने लिखा पाकिस्तान, हमने लिखा ये भी है पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो ज़रूई मुल्क है, ज़मीन जो है ना वो ज़रूई है, वहाँ पे अनाज बिकता है, हम हमारा अनाज जो है ना बाकी मुल्कों से बड़ा अच्छा है, हम अनाज निकाल लेते हैं, हमें हमारा अनाज बैरून मुल्क भी जाता है, जिससे हमारी इकोनॉमी बेहतर होती है, जिससे हमारा हमें जो जो शहरी लोग हैं उनको इतना महंगी चीज़ें नहीं मिलती, अनाज सस्ता है है तो सस्ता कोई नहीं हमारे मुल्क में जो सूरत चल रही है, लेकिन आपने लिख देना पाकिस्तान के, हमने पाकिस्तान एक ज़रूई मुल्क है, हमने लिख दिया टॉपिक पूरा एक मेन बॉडी का। फिर हमने कहा पाकिस्तान क्यों ना हम जमहूरियत पे बात करें, पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, ताहम हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर हर शख्स को इख्तियार है कि वो आज़ाद बोले, हर शख्स के पास इख्तियार है कि वो अपना अपना वो तलीम हासिल करे, हर शख्स के पास आज़ादाना शादी करने का हक हासिल है। हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर हर शख्स को इंसाफ का हक हासिल है। हालांकि ऐसा कोई चीज़ नहीं, पाकिस्तान में ये चीज़ें नहीं हैं, लेकिन चूँकि हमने लिखना है तो हमने इम्प्रेस तो करना है ना कि भाई पाकिस्तान बहुत अच्छा मुल्क है। आपने उसके सारे जो है ना वो पाकिस्तान के अंदर क्या कौन सी बातें की, पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, पाकिस्तान में जमहूरियत होती है, लोग जो होते हैं लोगों की मर्ज़ी से हुकूमतें आती हैं, हालांकि हुकूमत उनकी मर्ज़ी से आती है। आपने लिख देना है।
हर शख्स के पास वोट देने का इख्तियार हासिल है। वोट के ज़रिए लोग मुंतखब होते हैं। वो जो मुंतखब लोग होते हैं वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के वज़रा कहलाते हैं। इसी को जमहूरियत कहते हैं। फिर आपने कहा पाकिस्तान एक खूबसूरत मुल्क है तो लोग भी यहाँ से आते होंगे। पाकिस्तान का जो हम क्यों ना एक जो मुक होते हैं ना वो क्या क्या कहते हैं यार उसे, जो एक दूसरे जो फिरने फिराने जाते हैं टूरिस्ट। पाकिस्तान एक टूरिस्ट कंट्री भी तो है ना। हमने लिखा पाकिस्तान के अंदर बहुत ही बहुत खूबसूरत जगहें हैं जिनमें से जो है ना वो लोग बैरून मुल्क से भी जो है ना वो स्वात का रुख करते हैं। कोई शक नहीं, Swat is a Switzerland, mini Switzerland of Pakistan. Switzerland हमारा जो स्वात है उसको स्विट्ज़रलैंड कहते हैं, मिनी स्विट्ज़रलैंड। आपने लिख देना कि इसको जो है ना वो स्विट्ज़र हमारे स्वात को स्विट्ज़रलैंड की तस्वीर कहते हैं। पाकिस्तान बड़ा खूबसूरत मुल्क है, लोग तफरीही मुकामात का रुख करते हैं, लिख देना है। मुग़ल बादशाह की यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, ये एक तारीख़ी मुल्क भी है। मेन बॉडी ऐसे जोन सा बच्चों मर्ज़ी आ जाए, पैटर्न सेम रहे कि introduction, main body, conclusion. Main body मैंने आपको बताया कि एक एजेंडा होगा, उस एजेंडे पे आपने आठ लाइनें लिखनी है, हेडिंग नहीं देनी, सिर्फ ऊपर ऐसे का नाम लिखना है आपने। पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, नीचे पेन से स्टार्ट करना है, एक पैराग्राफ, दूसरा पैराग्राफ, तीसरा पैराग्राफ। कोई ना आपने वहाँ पे कोई टशन नहीं मारने, कोई वहाँ पे फूल बूटियाँ नहीं डालनी, कोई आपने जो है ना मार्कल का इस्तेमाल लिखा होगा, marker is not allowed, marker इस्तेमाल नहीं करना, हेडिंग नहीं देनी। शेर, सर हमें शेर आ रहा है, बड़ी तेज़ शेर आ रहा है, लिख दो। एक एक शेर ज़्यादा ना लिखो, एक शेर लिख दो अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई है। एक कुरानी आयत लिख दो अगर लिखनी है, इससे ज़्यादा नहीं, स्पेस कम है, स्पेस कम है। ये ऐसे है सर, किस किस तरह के ऐसे आ सकते हैं, इस पर मेरी अगली वीडियो होगी। AbdulRehman Yaseen को दीजिए इजाज़त। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। Thank you.